प्लेयर्स रोप को ग्रिप करते हुए, ये भी एक दानिश खास टेक्निक होती होगी, रोप को ग्रिप किस तरीके से करना है ताकि अगर खिंचे तो हाथ पे रगड़ ना लगे ज़्यादा ज़ोर से, क्योंकि बहुत ज़्यादा ताकत लगती है। दोनों तरफ आठ आठ खिलाड़ियों पे मुश्तमिल ये टीम।
बिल्कुल कंबाइंड पावर का गेम है ये इरफान साबिर, और पूरी टीम अगर एक मशीन की तरह ऑपरेट करे तो ज़्यादा बेहतर नताइज हासिल करती है। अगर हर पुर्जा अलग अलग काम कर रहा हो तो वो इफेक्ट नहीं आता। We're getting ready for the first match to begin. Here we go! Oh, Pakistan railway भारी पड़ती हुई।
पाकिस्तान रेलवेज कदम नहीं जमा पाई पाकिस्तान टीम पाकिस्तान पुलिस, और पहला राउंड पाकिस्तान रेलवेज ने विद इन फाइव सेकेंड ही जीत लिया।
सरप्राइज है ये मेरे लिए इरफान साबिर, बिकॉज uh, आप देखें यहाँ से ही नजर आ रहा है कि पाकिस्तान पुलिस के जो जवान हैं वो ज़्यादा भारी भरकम नजर आ रहे हैं, हमें ज़्यादा तगड़े नजर आ रहे हैं, बट uh, सही मानों में टेक्निक का मुजाहरा कर रही है यहाँ पर पाकिस्तान रेलवेज की टीम। क्या बात है।
एग्जैक्टली कोई सिंक्रोनाइजेशन आपको नजर आती है डिपार्टमेंट वाइज? पाकिस्तान रेलवेज जिस तरह लाइन में खड़ी होती है अपने डिपार्टमेंट के हवाले से, जैसे एक इंजन पूरी तरीके से पुल करता है बोगियों को, बिल्कुल उसी तरीके से बिल्कुल लाइन में, और जिस स्लांट करते हैं, फीट आगे करते हैं, उसके बाद पावर का इस्तेमाल करते हैं।
यहाँ फ़र्क यह है कि इंजन आगे नहीं पीछे है, और Tug of War की ज़बान में उसको एंकर कहा जाता है। तो वह एंकर संभालता है बाकी तमाम टीममेट्स को, लेकिन उनका किरदार भी उतना ही इम्पोर्टेंट। कोई एक बोगी भी डगमगा रही हो तो पूरी ट्रेन उलट सकती है। पाकिस्तान रेलवेज क्या पटरी पर रह पाएगी?
सेकेंड राउंड विसल बजते ही खींचातानी शुरू होगी इस रस्सी की, और ये विसल बजी मगर पैर जमते नजर नहीं आ रहे टीम पुलिस के, और इस मरतबा फिर Pakistan railways with in five second दूसरा राउंड भी जीतने में कामयाब हो गई।
Pakistan Railways is turning out to be a force in this uh, tug of war uh, championship. चौंतीसवें National Games में दस टीमें शिरकत कर रही हैं।
Tug of War के मुकाबलों में कल कुछ इसके सनसनीखेज मुकाबले हमने देखे, वाकई में सनसनीखेज थे इरफान साबिर, क्योंकि भरपूर ताकत का मुजाहरा हुआ और एनर्जी लेवल्स भी बड़े हाई थे। आ, क्या Pakistan railways team to beat होगी इस इवेंट की? Because दूसरी जानिब पाकिस्तान आर्मी की टीम शानदार खेल पेश करते आई है।
कल शायद एक ही हमने मैच देखा जो तीन राउंड्स तक गया, अदरवाइज स्ट्रेट सेट्स में शिकस्त हुई, जिन टीमों को भी शिकस्त हुई, और ये मुकाबला पाकिस्तान रेलवेज जीत गया स्ट्रेट राउंड्स पे। पाकिस्तान पुलिस को पहली शिकस्त।
आज के दिन का जो अगला मैच खेला जाने वाला है वो पाकिस्तान वापडा और एचईसी की टीमों के दरमियान खेला जाने वाला है। एचईसी ने कल अपनी ताकत का मुजाहरा किया था। दूसरी जानिब पाकिस्तान वापडा ने तगड़ा मुकाबला किया था टीम पाकिस्तान आर्मी का, गोके उनको शिकस्त हुई थी।
टीम वापडा, टीम एचईसी दोनों ही टक्कर की टीमें हैं। देखना अब यही है कि इस मुकाबले को कौन अपने हक में लेके जाता है। टीम एचईसी वाइट जर्सियों में, टीम वापडा ब्लू जर्सियों में। दोनों ही टीमें टॉस के बाद अपनी साइड मुंतखब करने का हक हासिल होता है टॉस जीतने वाले को। टीम वापडा ने टॉस जीत के अपने लिए दाएं जानिब का इंतखाब किया।
वैसे दाएं और बाएं में कुछ ज़्यादा फ़र्क है नहीं, बट ये भी एक साइकोलॉजिकल पैंतरा हो सकता है इरफान साबिर कि आप जहां खड़े हैं हम वहां आएंगे।
<laughs> Want you to lose your footings.
Yes.
Danish, नीचे आप ग्राउंड में थे थोड़ी देर पहले। How was the feel down there, especially uh, under the sun and the morale of the players, both?
दोनों सवालों का जवाब यह है कि बहुत गर्मी थी। <laughs> एक तो मौसम की अपनी तपिश थी और पीछे से जो प्लेयर्स की गर्मी हमें फील हो रही थी वो भी you know भरपूर मुकाबला कर रही थी इस सूरज की तपिश का।
And we are also ready for the heats of 400 meter, 100 meter, 200 meter. ये भी अब जल्दी आपके सामने आएंगी स्क्रीन पे। जितने भी खेलों के मुकाबले हैं वो तमाम के तमाम नशर किए जाएंगे। मीनवाइल पोजीशन संभाली, विसल के इंतजार के विसल के इंतजार में विसल बजते ही पावर शुरू हो जाएगा दोनों जानिब से।
दोनों ही टीमें ऑलरेडी जोर आजमाई करना शुरू, even before the whistle. And here we go. वापडा भारी पड़ती हुई, एचईसी भरपूर जोर लगाती हुई, दोनों ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं अभी।
Very good. Team HEC has made it, I think. Team HEC
They're definitely pulling them. शानदार टेक्निक का मुजाहिरा टीम एचईसी की जानिब से।
losing the footing. Team WAPDA seems to be losing the fit, footing और ये मुकाबला टीम एचईसी ने ये राउंड जीत लिया। वंडरफुल।
सरप्राइज पैकेज लेके आई है टीम एचईसी एक बार फिर, just like so many other events, because, uh, मुतअद्दिद इवेंट्स हमने देखे हैं 34वें National Games में जिसमें टीम पाकिस्तान आर्मी और, uh, टीम वापडा की तरफ हर कोई देख रहा था और टीम एचईसी ने सरप्राइज पैकेज, uh, पेश किया। बास्केटबॉल में भी कुछ यही देखा हमने, उसके अलावा हमने boxing में भी यही देखा। कितने इवेंट्स का जिक्र करें इरफान साबिर?
एग्जैक्टली एंड मेडल टाली पे आपको टीम एचईसी नजर आएगी, अ, जो कि यकीनन एक खुशाइन बात है टीम एचईसी के लिए। मुख्तलिफ तालीमी इदारों के तालिब इल्मों पे मुश्तमिल ये टीम, बहुत खुशाइन बात इसमें यह कि तालीमी सरगर्मियों के साथ साथ गैर निसाबी सरगर्मियों में भी, अ, बढ़ चढ़ के एक इम्तियाज़ी पोजीशन हासिल कर रहे हैं। सिर्फ पार्टिसिपेशन ही नहीं है, इम्तियाज़ी पोजीशंस भी हैं। Wonderful. This is Pakistan for you and the youngsters of Pakistan.
पहला राउंड ज़रूर जीतने में कामयाब हुई है यहाँ पर एचईसी की टीम। अम, याद रहे 3 राउंड्स पर मबनी कंपटीशन होता है ये। जो भी टीम, अ, 2 राउंड्स जीत जाए वो मैच जीत जाती है। और अब तक का 99% मुकाबले हमने 2 राउंड्स के ही होते हुए देखे हैं। जैसे इरफान साहब ने बताया, सिर्फ एक मुकाबला अब तक ऐसा हुआ है जो 3 राउंड्स तक गया था।
Now then, will Team WAPDA bounce back? This is Team WAPDA for you in blue costume. And this is Team HEC. They will have to bounce back, Team WAPDA. अगर उन्हें कंपटीशन में रहना है तो बाउंस बैक करना पड़ेगा। टीम एचईसी अपनी फुटिंग बनाते हुए गलत झटका पड़ने पे दानिश नीज पे भी बहुत जोर आता होगा क्योंकि बहुत ही पावरफुल गेम है, तो ये इसमें नीज का भी बड़ा अमल दखल है।
पूरी बॉडी की ताकत चाहिए आपको, टोस से लेके जिस्म के एक एक मसल तक। We are about to begin the second round here.
Waiting for the whistle.
Here goes the whistle. Team HEC versus Team WAPDA. Team WAPDA seems to be pulling it. Team HEC is also pulling back.
जबरदस्त मजामत फराहम करते हुए टीम एचईसी इस वक्त देखें किस तरह पैरों को गाड़ कर अपने आप को रोका, लेकिन वापडा भारी पड़ती हुई और खूब जबरदस्त अंदाज में खींचतानी हो रही है यहाँ पर।
It seems Team WAPDA has done it for them. Wonderful competition. One goes for each team. इस मरतबा टीम वापडा कामयाब हुई इस राउंड में, तो बड़ा ही टक्कर का मुकाबला लगता है। ये साइड्स का भी कोई डिफरेंस है।
बिल्कुल ऐसा लगता है राइट साइड पे थोड़ी सी स्लिपिंग हो रही है। पहले वापडा की टीम राइट साइड पे थी और वो स्लिप हुए, अब एचईसी की टीम आई तो वो स्लिप होना शुरू हुई। दोनों ही टीमों ने एक छोटा सा वाटर ब्रेक लिया। टीम एचईसी का वो ब्रेक मिल चुका है जिसकी उनको अशद ज़रूरत थी।
ये रेफरी टीम वापडा का मोराल यकीनी तौर पे बुलंद होगा क्योंकि वो एक गेम डाउन थे, ऊपर आए हैं और हाई नोट पे सेकंड राउंड को ख़त्म किया था अपने हक में। थोड़ा सा निस्बतन लंबा राउंड हुआ था जिसमें काफ़ी खींचतानी हुई। उसके बाद टीम वापडा पुल करने में कामयाब हुई।
बिल्कुल इसी तरह जिस तरह वॉलीबॉल में हम लीबरो देखते हैं, उसी तरह Tug of War में एंकर अलग किट में होता है। तो पूरी टीम आपको एक किट में नजर आएगी और एंकर आपको थोड़ा सा डिफरेंट नजर आएगा।
एक शानदार match, team, team WAPDA versus team HEC. It's fight for the gold medal. Pool A का मैच जारी है। दस टीमें शिरकत कर रही हैं इस Tug of War के इवेंट में और होपफुली नेक्स्ट इवेंट जब भी होगा तो दस से ज़्यादा टीमें होंगी क्योंकि it's quite an interesting game. अरे चाय पका के ले जा रहा है वो कप साथ में। रेफरी कोच को मना करते हुए कि आप बाहर हो जाएं थोड़ी देर के लिए।
There seems to be some sort of confusion in the middle there.
I think team WAPDA has made a change. उसे कंफर्म किया जा रहा है क्योंकि राइट डाउन किया जाता है जो भी एट प्लेयर्स, आठ प्लेयर्स उसमें शिरकत करते हैं, दोनों तरफ आठ प्लेयर्स होते हैं।
राइट, क्योंकि इसमें गेम वेट का होता है इरफान साबिर, और कोई एक भी भारी भरकम प्लेयर ऐड कर दिया जाए तो उससे फ़र्क पड़ सकता है।
एग्जैक्टली, दोनों तरफ 750 केजी वजन होता है प्लेयर्स का कंबाइंड। मीनवाइल पोजीशन संभाली, डिसाइसिव और डिसाइडिंग राउंड है ये। रेफरी की विसल का इंतजार और ये शुरू हुई pulling. Team WAPDA seems to be pulling it, footing lose करते नजर आ रहे हैं दानिश टीम HEC।
लेकिन शानदार अंदाज में मज़ाहमत फराहम कर रहे हैं। यहाँ आहिस्ता आहिस्ता पुल भी करते हुए नजर आ रहे हैं। एंकर नीचे गिरा तो सारे के सारे नीचे लड़खड़ाएंगे। पूरी जोर आजमाई दोनों एंड से।
Can they pull back team HEC almost on the edge?
Miraculous comeback होगा अब ऐसा लगता नहीं। और इस तरह टीम वापडा ये कांटेदार मुकाबला जीतने में कामयाब हुई।
Excellent performance by team WAPDA, क्योंकि पहला राउंड हार चुकी थी टीम वापडा, उसके बाद कम बैक किया, दूसरा राउंड जीता और तीसरा जो कि फैसला कुन राउंड था उसमें भी फतेह हासिल की टीम वापडा ने। Next match in the queue that seems to be Sindh versus Punjab.
ये तगड़ा मैच होगा इरफान साबिर, क्योंकि ये दोनों टीमें काफ़ी इक्वली बैलेंस नज़र आती हैं। अब तक दोनों ही टीमों ने स्ट्रगल किया है थ्रू आउट द टूर्नामेंट, और पंजाब की साइड ने अलबत्ता बेहतर जोर आजमाई दिखाई है हमें और बेहतर टेक्निक दिखाई है।
कल बलूचिस्तान को शिकस्त भी दी थी तीन राउंड में पंजाब ने। ये दूसरा मैच है उसके बाद जो कि तीसरे राउंड तक गया, Punjab versus Sindh.
Meanwhile team Pakistan army भी फ़िलहाल प्रैक्टिस करती हुई फाइनल स्ट्रैटेजीज डिस्कस की जा रही हैं। ये वो मनाजिर जिसका हम जिक्र कर रहे थे, टीम पाकिस्तान आर्मी बड़ी प्रोफेशनल टीम है और जिस डिसिप्लिन में भी आप देख लें चौंतीसवें National Games के, आपको पाकिस्तान आर्मी की टीम टॉप करती हुई नजर आएगी। ऑलमोस्ट सेंचुरी मुकम्मल होने वाली है टीम पाकिस्तान आर्मी की। गोल्ड मेडल्स की सेंचुरी, पचानवे गोल्ड मेडल्स हासिल कर चुके हैं और दूसरी जानिब मेडल्स की डबल सेंचुरी मुकम्मल करने वाले हैं ओवरऑल मेडल्स की अगर बात की जाए तो।
And the second position पे जो है they are far far behind with 48 gold team WAPDA.
बिल्कुल अपनी बर्तरी को डबल कर लिया है अब पाकिस्तान आर्मी की टीम ने, और ऐसा लगता नहीं है कि कोई भी दूसरी टीम पाकिस्तान आर्मी की मेडल्स टैली से कम्पीट कर पाएगी। बट अभी खासे मुकाबले बाकी हैं। टॉस हुआ, और पंजाब ने टॉस जीता है और डिसाइड किया है कि हम उस साइड जाएंगे जहां सिंध की टीम खड़ी है। ये भी ठीक है।
ग्राउंड की शुमाली जानिब, जबकि जुनूबी जुनूबी जानिब टीम सिंध को जाना पड़ा टॉस हारने की वजह से। ये टीम पंजाब ब्लू कॉस्ट्यूम में, जबकि टीम सिंध रेड और ऑरेंज टाइप है, ये येलो टाइप कलर मिक्स है इनकी कॉस्ट्यूम का।
Beige,
Beige, now can I translate beige in Urdu?
गंदुमी।
ये कौन सी गंदम होती है दानिश? But yeah, prominent is red color in their <laughs> t-shirts.
मुझे तो वैसे ही खाने पीने की चीजें नजर आ रही होती है हर जगह इरफान साबिर, तो जाविये का फर्क है यहाँ पर।
That's good. Both getting ready. Position लेंगे, रेफरी की विसल का इंतजार। एंड सेंटर में रेड कलर की पट्टी नजर आती है और दोनों जानिब वाइट पट्टी बंधी होती है। ये वाइट पट्टी रेड सेंटर लाइन को अगर क्रॉस कर जाए तो फैसला हो जाता है। ये रेड कलर सेंटर में और बिल्कुल पुलर्स के करीब करीब दोनों जानिब वाइट कलर की पट्टी और ये
तीखा मुकाबला होगा ये, दोनों टीमें जोर आजमाई करते हुए, पंजाब की टीम भारी पड़ते हुए, ऐसा लगता है कोई मुकाबला नहीं है यहाँ पर सिंध का पंजाब से। जोर आजमाई जरूर की जा रही है सिंध की जानिब से, आप देखें मजामत फराहम जरूर कर रहे हैं, बट आहिस्ता आहिस्ता पंजाब की टीम प्रेशर एग्जर्ट करके उनको खींचती हुई नजर आ रही है।
Punjab pulling it, pulling it and they have pulled it for them. पहला राउंड पंजाब के नाम रहा। फुटिंग ज़्यादा देर तक बरकरार नहीं रख सके। एथलीट्स Tug of War में कुछ एथलीट्स प्रेफर करते हैं कि उनके पैर में जूते हों जो सही ग्रिप कर सकें, जबकि कुछ एथलीट्स इस चीज़ को प्रेफर करते हैं कि बग़ैर जूतों के उनके पैर ज़्यादा ग्रिप करते हैं। टीम सिंध बग़ैर जूतों के आपको नज़र आएगी। उनके लगता ये है कि वो ये समझते हैं कि बग़ैर जूतों के हम ज़्यादा बेहतर ग्रिप कर सकेंगे, but in the grass I don't think.
बिल्कुल, I personally believe अगर आपके पास स्पाइक्स वाले जूते हैं तो वो आइडियल सिनेरियो है, because spikes गड़ जाते हैं ग्राउंड में, आपके पैर घास पे तो स्लिप होते हैं इरफान साबिर। So I doubt that's the right strategy. और यही वो चीज़ें हैं जो एक्सपीरियंस के साथ आती हैं। आप टीम पाकिस्तान आर्मी को देखें, टीम वापडा को देखें, ये ये सीनियर टीमें मानी जाती हैं Tug of War में। एक अरसे से हम Tug of War के मुकाबले में इन टीम्स को देखते आए हैं। तो ये जूते पहन के खेल रहे हैं तो इसका मतलब shoes work.
Well, uh, that's uh, the strategy of Team Sindh.
अब दूसरा राउंड है, क्या टीम वापडा की तरह कम बैक करती है टीम सिंध सेकेंड राउंड में, ये देखना है चंद ही लम्हों बाद। मीनवाइल थोड़ी सी तब्दीली शायद टीम पंजाब ने की है अपने प्लेयर्स में, जो हाँ जो अपने नाम अपडेट करा रहे हैं मैच ऑफिशियल्स के पास। ये देखिए टीम पंजाब और ये शूज़ में है, फ्लैट सोल शूज़ है, जिस जिस जो जिसका सोल भी ज़्यादा ऊंचा नहीं है, that is a flat sole.
क्या सिंध की टीम यहाँ पर बेहतर मुकाबला कर सकती है पंजाब की टीम का? ये राउंड अगर जीतने में कामयाब हों तो प्रेशर तो आएगा पंजाब पर, बट क्या पंजाब की टीम ये होने देगी?
न सिर्फ प्रेशर आएगा बल्कि मुकाबला भी दिलचस्प होता होता चला जाएगा। थर्ड राउंड में ज़्यादा एफर्ट के साथ आएंगे, but for the third round Sindh को सेकंड राउंड जीतना होगा।
कंडीशनिंग की बात करें अगर इरफान साबिर तो ज़्यादा बेहतर कंडीशन नज़र आते हैं पंजाब के प्लेयर्स। अगर आप कद काठ और फिजिकल तैयारी की बात करें।
विसल का इंतज़ार और ये विसल बजी, जोर आजमाई शुरू की गई। एक से दो स्टेप टीम पंजाब खींचने में कामयाब हुई और अब फुटिंग लूज करते हुए टीम सिंध, और टीम सिंध ने हिम्मत हार दी। टीम पंजाब ये मुकाबला स्ट्रेट राउंड की बुनियाद पे जीत गई। दानिश, कहाँ पे आपको ऐसा नजर आया कि टीम सिंध थोड़ी सी वीक थी? आया उनकी टेक्निक और फुटिंग सही नहीं थी या पावर के हवाले से टीम पंजाब ज़्यादा भारी पड़ी?
पावर का एक वाज़ेह फ़र्क नज़र आया इरफान साबिर। कल ही जब हमारी बात हो रही थी तो सिंध की टीम को जब हमने देखा तो हमें एक वाज़ेह फ़र्क नज़र आया बॉडी की डेवलपमेंट में। एटलीस्ट बहुत भारी भरकम प्लेयर्स लेके आई हैं दीगर टीमें, और फिर एक, एक, एक जूतों का भी फ़र्क हो सकता है इरफान साबिर, क्योंकि आपकी फुटिंग अगर सॉलिड ना हो और अगर आप स्लाइड कर रहे हो, that's half the battle lost in tug of war.